नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है राजस्थान और श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की बड़ी खबरें। राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत ने पार्टी के आंतरिक मुद्दे का जिक्र मीडिया में करने के लिए अपनी पार्टी के वरिष्ठ नेता कपिल सिब्बल की आलोचना की है। उन्होंने कहा है कि कपिल सिब्बल को इस तरह से पार्टी के आंतरिक मुद्दे का जिक्र मीडिया में करने की कोई जरूरत नहीं थी और इससे पार्टी के कार्यकर्ताओं की भावनाएं आहत होती है। गहलोत ने मंगलवार को इस मुद्दे को लेकर कई ट्वीट किए। उन्होंने लिखा है, कपिल सिब्बल द्वारा पार्टी के आंतरिक मुद्दे का जिक्र मीडिया में करने की कोई जरूरत नहीं थी। इससे देश भर में पार्टी कार्यकर्ताओं की भावनाएं आहत होती हैं। राजस्थान में कांग्रेस के बड़े दलित नेता और गहलोत सरकार में कैबिनेट मंत्री मास्टर भंवरलाल मेघवाल का सोमवार देर शाम निधन हो गया। बहत्तर साल के मेघवाल ने गुडग़ांव के मेदांता अस्पताल में अंतिम सांस ली। वो 10 मई को मेदांता अस्पताल में भर्ती थे। काफी दिनों से वेंटिलेटर पर थे। उनतीस अक्टूबर को मेघवाल की बेटी बनारसी मेघवाल का निधन हुआ था। बिहार में कांग्रेस के खराब प्रदर्शन पर पार्टी नेता कपिल सिब्बल के बयान पर सोमवार को राजस्थान के मुख्यमंत्री अशोक गहलोत की प्रतिक्रिया सामने आई। उन्होंने लिखा कि कपिल सिब्बल को मीडिया में हमारे आंतरिक मुद्दे का उल्लेख करने की कोई आवश्यकता नहीं थी। इससे देश भर में पार्टी कार्यकर्ताओं की भावनाओं को ठेस पहुंची है। कांग्रेस ने उन्नीस सौ उनहत्तर, उन्नीस सौ सतहत्तर, उन्नीस सौ नवासी और बाद में उन्नीस सौ छियानवे सहित विभिन्न संकटों को देखा है, लेकिन हर बार हम अपनी विचारधारा, कार्यक्रमों, नीतियों और पार्टी नेतृत्व में दृढ़ विश्वास के कारण मजबूत हुए हैं। जिस खबर का पूरी दुनिया को इंतजार था वो खबर आ गई है। अमेरिका की मॉडर्ना वैक्सीन ने घोषणा की है कि उसकी कोविड वैक्सीन चौरानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत सफल है। कंपनी द्वारा सोमवार को जारी शुरुआती आंकड़ों के अनुसार उसकी कोविड-19 की वैक्सीन कोरोना वायरस के खिलाफ चौरानवे पॉइंट पाँच प्रतिशत असरदार है। संयुक्त राज्य अमेरिका में आश्चर्यजनक रूप से उच्च सफलता दर वाली ये दूसरी वैक्सीन है। उत्तर प्रदेश के राज्यपाल व मध्य प्रदेश के कार्यवाहक राज्यपाल आनंदीबेन पटेल सोमवार दोपहर करीब ढाई बजे सवाई माधोपुर जिला मुख्यालय पहुंची। जिला प्रशासन से मिली जानकारी के अनुसार वो जयपुर से हेलीकॉप्टर से करीब दो बजे सवाई माधोपुर के लिए रवाना हुई। वो रणथम्भौर रोड स्थित एक पांच सितारा होटल में ठहरी हैं। मंगलवार सुबह की पारी में उनका रणथम्भौर पार्क भ्रमण का रहेगा। राज्यपाल उन्नीस नवंबर तक रणथम्भौर रुकेंगी। पंचायती राज संस्थाओं के आम चुनाव के अंतर्गत राज्य निर्वाचन आयोग द्वारा अजमेर जिले में सोलह सौ साठ मतदान केंद्र बनाए गए हैं। इनके अलावा अठारह सहायक मतदान केंद्रों का भी अनुमोदन किया गया है। जिला निर्वाचन अधिकारी प्रकाश राज पुरोहित ने बताया कि जिले में पंचायत समिति अजमेर ग्रामीण में ग्यारह, सावर, केकड़ी एवं सरवाड़ में दो दो व मसूदा में एक सहायक मतदान केंद्र है। राजस्थान में कोरोना के नए मरीजों की संख्या जहां हर रोज बढ़ रही है, वहीं सोमवार को बांसवाड़ा व जैसलमेर में एक भी नया मरीज सामने नहीं आया। प्रदेश में कोरोना के कुल दो हजार एक सौ उनहत्तर नए पॉजिटिव केस सामने आए हैं। वहीं बारह मरीजों की कोरोना से मौत दर्ज की गई है।
पंचायती राज चुनाव की तैयारियों में जुटी राजस्थान प्रदेश कांग्रेस अपनी रणनीति का खाका तैयार करेगी। पार्टी के प्रदेश प्रभारी अजय माकन की उपस्थिति में राजधानी जयपुर के बिरला ऑडिटोरियम में आयोजित होने वाले चुनावी संवाद कार्यक्रम में नेताओं को चुनावी समर की जीत के टास्क सौंपे जाएंगे। इस संवाद में शामिल होने के लिए अजय माकन जयपुर पहुंचेंगे। इस बैठक में सीएम अशोक गहलोत और पीसीसी चीफ गोविंद सिंह डोटासरा सहित वरिष्ठ नेता मौजूद रहेंगे। पश्चिमी विक्षोभ के कारण शहर में रविवार रात बारिश हुई, इससे ठिठुरन बढ़ गई। रविवार रात अचानक मौसम का मिजाज बदला। रात साढ़े दस बजे हल्की बारिश का दौर शुरू हुआ। सोमवार सुबह तक कहीं तेज, कहीं रिमझिम बारिश होती रही। बारिश के कारण सड़कें गीली हो गई। बारिश से तापमान में भी गिरावट दर्ज की गई है। जानकारों की माने तो बारिश होने से आगामी दिनों में सर्दी का असर बढ़ेगा। बारिश के कारण वातावरण में नमी होने से मौसमी बीमारियां भी बढ़ेंगी। खांसी जुकाम के मरीज बढ़ेंगे। हालांकि हल्की बारिश किसानों के लिए अच्छी है। किसानों का कहना है कि खेतों में अभी गेहूं रेलने का कार्य किया जा रहा है। बारिश से इसमें मदद मिलेगी। वहीं चना, लहसुन और सरसों की फसल उग गई है। राजस्थान के टोंक जिले में बीते दिन तेज हवाओं के साथ हुई ओलों की बारिश से चौपट हुई फसलों और धराशायी हुए मकानों के मुआवजे के लिए सोमवार को किसानों ने बनेठा उप तहसील मुख्यालय पर प्रदर्शन किया। जिला कलेक्टर के नाम ज्ञापन सौंपा। दरअसल बनेठा कस्बे सहित आसपास के इलाकों में बीते दिनों आधे घंटे तक ओलों के साथ मूसलाधार बारिश के कारण कहर बरपाया गया, जिसके कारण ग्रामीणों को काफी परेशानी का सामना करना पड़ा। वहीं पेड़ पौधों और मकानों की दीवारें टूटने से कई प्रकार की हानि हुई। गेंद के आकार के ओले गिरने से खेतों में बर्फ की चादर बिछ गई, जिससे किसानों की फसलें नष्ट हो गई। और अब खबरें श्रीगंगानगर हनुमानगढ़ जिले की। हनुमानगढ़ जंक्शन मुख्यालय पर वार्ड नंबर 16 गांधीनगर में बाइक सवार दो अज्ञात युवकों ने एक युवती को लूट लिया। युवती का शोर सुनकर आसपास के लोग इकट्ठे हो गए, लेकिन लुटेरे फरार होने में कामयाब हो गए। पुलिस के अनुसार युवती के घर में किराए के मकान में रहने वाले विशाल सिंधे ने रिपोर्ट दी कि बाइक सवार दो युवकों ने मकान मालिक की बेटी से झपटा मारकर एक मोबाइल फोन, सोने की चैन, सोने की लॉकेट और तीन हजार रुपये नकद छीनकर फरार हो गए। पुलिस घटनास्थल के आसपास लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगालकर लुटेरों के बारे में जानकारी जुटाने की कोशिश कर रही है। श्रीगंगानगर जिले के अनूपगढ़ कस्बे में स्थित रिको में बने गोदाम से अज्ञात चोर ग्वार के थैले चोरी करके ले गए। पुलिस ने अज्ञात चोरों पर मुकदमा दर्ज किया है। पुलिस के अनुसार व्यापारी गंगा बिशन ने रिपोर्ट दी है कि रिको स्थित गोदाम का ताला तोड़कर अज्ञात चोर चौदह बैग ग्वार चोरी करके ले गए। पुलिस ने कस्बे में आसपास के लगे सीसीटीवी कैमरे की फुटेज खंगालकर चोरों के बारे में सुराग जुटाने की कोशिश कर रही है। दीपावली की पूर्व संध्या पर हनुमानगढ़ टाउन जंक्शन रोड दूधिया रोशनी से जगमगा उठी। दीपावली की पूर्व संध्या पर छोटी बच्ची वान्या श्री अग्रवाल सहित विधायक चौधरी विनोद कुमार, पीसीसी सदस्य भूपेंद्र चौधरी, सभापति गणेश राज बंसल, पूर्व सभापति पवन अग्रवाल, उपसभापति अनिल खिचड़, एक्सएन सुभाष बंसल, पार्षद कौर सिंह खोसा, पार्षद अर्चित अग्रवाल, पार्षद प्रतिनिधि मुकेश भार्गव सहित अन्य जनप्रतिनिधियों ने संयुक्त रूप से नई रोड लाइटों का लोकार्पण किया।
श्रीगंगानगर जिला मुख्यालय पर जिनगर समाज की ओर से सेठ गिरधारी लाल बिहानी स्कूल के खेल मैदान में क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन किया गया। प्रतियोगिता में मुख्य अतिथि राजस्थान जिनगर समाज की प्रदेश संयोजिका ज्योति थी। आयोजक विनोद चौहान ने बताया कि टूर्नामेंट में चार टीमों ने भाग लिया, जिसमें जिनगर रॉयल्स ने छह विकेट से फाइनल मैच जीता। श्रीगंगानगर जिले के राजियासर पुलिस थाना क्षेत्र के गांव दो पीजीएम में स्थित एक नोहरे से अज्ञात चोर आधा दर्जन मिंडे चोरी करके ले गए। रेवड़ के मालिक ने सुबह नोहरा संभाला तो मिंडे गायब थे। पुलिस के अनुसार रेवड़ के मालिक गांव दो पीजीएम के नानक राम की रिपोर्ट पर अज्ञात चोरों पर आधा दर्जन मिंडे चोरी करने के आरोप में मुकदमा दर्ज किया है। गोवर्धन पूजा के उपलक्ष्य में हनुमानगढ़ जंक्शन स्थित श्री गोविंद गौधाम गौशाला में रविवार को गोवर्धन पूजा की गई। इसमें मुख्य यजमान के तौर पर गौशाला समिति के अध्यक्ष इंदर हिसारिया, बीरबल जिंदल, वीरेंद्र गोयल बब्बी भट्टेवाला, शिव भगवान ढुढानी, रामकुमार ने विधिवत पूजा अर्चना की। हर वर्ष गौशाला में होने वाली गोवर्धन पूजा में विशेष तौर से गोवर्धन पूजा को गौ माता के गोबर से तैयार किया जाता है, जिसकी सभी भक्तों द्वारा पूजा कर परिक्रमा की जाती है। अग्रोहा विकास ट्रस्ट इकाई हनुमानगढ़ टाउन द्वारा महाराजा अग्रसेन भवन प्रांगण में बने महाराजा अग्रसेन मंदिर में दीपावली के दूसरे दिन महाप्रसाद अन्नकूट का वितरण किया गया। अन्नकूट प्रसाद प्रभारी विनोद दादरी के अनुसार प्रसाद में कड़ी खिचड़ा, हलवा केरिया, ग्वार, फली, खिचिया, पापड़ आदि बनाए गए। ट्रस्ट के सचिव वीपी गोयल ने बताया कि गत वर्षों की भांति इस वर्ष भी ट्रस्ट के सदस्यों के सहयोग से ही प्रसाद बनाया गया। हनुमानगढ़ जिले के रावासर पुलिस थाना क्षेत्र के गांव हरदास वाले अगुणाबास में स्थित एक घर का ताला तोड़कर अज्ञात चोर सोने चांदी के जेवरात और नकदी चुरा कर ले गए। पुलिस के अनुसार गृह स्वामी रणवीर जाट ने रिपोर्ट दी है कि अज्ञात चोर उसके घर से सोने की चार अंगूठी, एक सोने का ओम, बारह तोला चांदी और सोलह हजार रुपए की नकदी चोरी करके ले गए। पुलिस ने बताया कि चोरों का सुराग लगाने की कोशिश की जा रही है। श्री अरोड़ वंश सभा हनुमानगढ़ टाउन द्वारा गोवर्धन पूजा व अन्नकूट के भंडारे का आयोजन टाउन स्थित शिव मंदिर में किया गया। इस मौके पर सभा के अध्यक्ष इंद्रजीत चराया, सह सचिव विजय मिड्डा, कोषाध्यक्ष तरसेम अरोड़ा, प्रचार मंत्री सुरेंद्र काठपाल, मंदिर समिति अध्यक्ष ओम प्रकाश छाबड़ा, वृद्धाश्रम अध्यक्ष राजपाल नागपाल, युवा अध्यक्ष विक्की डोडा सहित समस्त पदाधिकारियों व सदस्यों ने पंडित विलायती राम शर्मा के सानिध्य में पूजा अर्चना की। श्रीगंगानगर जिले के गजसिंहपुर में नगरपालिका चुनाव को लेकर व्यापार मंडल में नगर मंडल एवं वरिष्ठ कार्यकर्ताओं की बैठक हुई। बैठक में संगठन प्रभारी विनीता आहूजा, प्रभारी श्याम धारीवाल, सह प्रभारी पवन शर्मा उपस्थित थे। तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ।
SBT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें।